नमस्कार स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का इम्पोर्टेंट QnA के एक और नए और शानदार वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाला है important QnA for creating reports. तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इतने प्लेलिस्ट बना लिए हैं। तो आपको अगर कोई भी वीडियो देखना है या कोई भी टॉपिक आपका मिस हो गया है तो आप यहाँ प्लेलिस्ट में जाइए, Unit 1, Unit 2, Unit 3 और QnA. तो ये सारे वीडियो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे जो मैंने topic wise यहाँ पे अपलोड किए हैं। तो अगर आपने कोई भी कंसेप्ट मिस कर दिया है या तो आपको कोई डाउट है किसी भी कंसेप्ट में, यहाँ जाइए और उस पर्टिकुलर वीडियो में आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई जरूर दूंगा। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Myself Sanjay Parmar, I welcome you all on my channel tutorialAICSIP। अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और उसके पास वाला बेल नोटिफिकेशन आइकन भी प्रेस कर लीजिए और उसके बाद ऑल पे क्लिक करना ना भूलें। इससे मैं जैसे ही नया वीडियो अपलोड करूंगा रेगुलरली आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे हम डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट QnA, सबसे पहला पार्ट जो होता है वो है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन मैंने इस टॉपिक से लिया है रिपोर्ट्स यूजिंग wizard. तो creating, creating reports using wizard वो आपके Unit 3 database management system का एक लर्निंग आउटकम है। तो आइए देखते हैं इसमें ये क्वेश्चंस मैंने कुछ उसमें से पिक किए हैं उस टॉपिक में से निकाल करके। तो सबसे पहला question, the dash is use to generate overall workout come in clear format. तो ओवरऑल जो वर्कआउट होता है, ओवरऑल जो हम काम करते हैं उसका क्लियर फॉर्मेट में हमें क्या आउटपुट देगा, ऐसा कौन सा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे आंसर आएगा रिपोर्ट, और रिपोर्ट का डेफिनेशन ही यही होता है। दूसरा क्वेश्चन भी सेम उसके रिलेटेड है, a dash can represent data in printed form. तो यहाँ पे ये है, ये भी आंसर आएगा रिपोर्ट, ताकि जो रिपोर्ट है वो प्रिंटेड फॉर्म, फाइनल जो डेटाबेस का जो डेटा है उसको हम कैसे प्रिंट कर सकते हैं, ऑप्शन में कैसे प्रिंट कर सकते हैं, तो उसके लिए आपको बनाना पड़ेगा रिपोर्ट। तो रिपोर्ट आपको फाइनली वहां पे दिखाएगा कि क्या डेटा आपने लिया है। तो आप जितना डेटा चाहे उतना प्रिंट करवा सकते हैं। ये एक इनवॉइस की तरह होता है। Question 3, there is only one option to create reports in open office base. हाँ, तो रिपोर्ट क्रिएट करने के लिए आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, रिपोर्ट यूजिंग wizard. तो ये स्टेटमेंट ट्रू है यहाँ पे। Next is which of the following option available under task to create a report in oo base. तो ओ बेस में अगर आपको रिपोर्ट क्रिएट करना है तो इनमें से कौन सा ऑप्शन अवेलेबल है। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे आप देख पा रहे हैं use design view to create report, तो डिजाइन व्यू इसमें है नहीं। Use wizard to create report, तो सिर्फ यही ऑप्शन है वहां पे, तो आप ये याद रखिए, use wizard to create report, ये ऑप्शन आपको मिलेगा। बाकी के जो ऑप्शन यहाँ पे दिए हैं उनमें से कोई भी विकल्प यहाँ सही नहीं होगा। Question 5, how many steps are there in the report wizard in oo base. तो आप ओपन ऑफिस बेस जैसे आप ओपन करते हैं उसमें रिपोर्ट क्रिएट करते हैं तो वो report wizard के कितने स्टेप्स हैं, तो यहाँ पे 6 स्टेप्स है, वो हमने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किए थे। अगर आपने वीडियो मिस किया है तो आपको प्लेलिस्ट में से वो वीडियो मिल जाएगा, जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहां पे उसका लिंक है और ओपन करके देख लीजिए। Question 6, which of the following step of report wizard allows to select tables, queries and columns to display in the database. तो यहाँ पे ये पूछा गया है कि जै-, जैसे आप स्टेप परफॉर्म करते हैं तो नीचे में से कौन सा स्टेप है जिसमें आप सिलेक्ट टेबल्स या तो क्वेरीज और अलग-अलग फील्ड जो होते हैं, अलग-अलग कॉलम जो होते हैं वो सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुछ फील्ड्स यहाँ पे सिलेक्ट करने के लिए कुछ स्टेप्स दिए हैं, तो उस स्टेप्स को आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा स्टेप है जहां पे आप कॉलम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो पहला लेबलिंग फील्ड है वो नहीं आएगा, फील्ड सिलेक्शन ये आएगा, तो ये करेक्ट स्टेप है एक, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। क्रिएट रिपोर्ट फाइनल और लास्ट स्टेप होता है, और चूज लेआउट बीच में आता है कि जैसे आप सारी चीजें लेबल दे देते हैं उसके बाद आपको सॉर्टिंग बॉटिंग जो करना है वो आपने कर दिया, उसके बाद अगर आप यहाँ पे लेआउट सिलेक्ट करना चाहे तो उसके लिए लेआउट का ऑप्शन रहता है, choose layout. Labelling fields allows to change the column name in a table from report wizard. तो देखिए रिपोर्ट में से आप कुछ भी चेंज नहीं कर सकते डायरेक्ट, और कॉलम को तो चेंज कर ही नहीं सकते। तो कॉलम का नाम अगर चेंज करना है तो उसके लिए आपको या तो ऑल्टर कमांड यूज करना पड़ेगा या तो फिर उसका डेटा शीट व्यू यूज करना पड़ेगा। जो एडिट ऑप्शन होता है टेबल में वही आप यूज करके इसको कर पाएंगे। तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स। लेबलिंग आप एडिशनल जो वैल्यू रिपोर्ट में दिखेगी उसके लिए ही अप्लाई कर सकते हैं, उसके लिए ही यूज कर सकते हैं। Question 8, you can generate a report by grouping records according to fields. तो ये ट्रू है, आप किसी भी फील्ड पे उसको ग्रुप कर सकते हैं और उसको ग्रुप करने के लिए आपको क्या यूज करना पड़ेगा, कोई भी एक फंक्शन, एग्रीगेट फंक्शन जो एक ही वैल्यू रिटर्न करेगा, जैसे मैक्स, मीन, सम, काउंट, तो इनमें से कोई भी फंक्शन आपको ग्रुप करने के लिए यूज करना पड़ेगा। तो वहां ग्रुपिंग वाला ऑप्शन आपको स्टेप्स में मिल जाएगा, तो उस स्टेप में आपको ग्रुप कर देना है। Question 9, you have only portrait orientation for your report in report wizard in oo base. तो यहाँ पे ये स्टेटमेंट हो जाएगा फॉल्स, क्योंकि आप पोर्ट्रेट भी बना सकते हैं और लैंडस्केप भी रिपोर्ट प्रिपेयर कर सकते हैं। Question 10, by default the report wizard displays dash title of report. तो यहाँ पे जैसे आप करते हैं तो टाइटल जो फाइनल आता है स्टेप में, तो फाइनल स्टेप में टाइटल क्या आएगा, तो यहाँ पे ब्लैंक बोले कुछ भी नहीं, तो ऐसा नहीं है। टेबल नेम, तो आपने जो सिलेक्ट किया होगा table, select tables and fields वाले स्टेप में, तो वो टेबल नेम वहां पे बाय डिफॉल्ट दिख जाता है, अनटाइटल्ड नो नेम वहां पे नहीं आता है। तो जो भी टेबल आपने सिलेक्ट किया होगा उसका नाम वहां पे लास्ट स्टेप में आता है। तो ये थे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस इस टॉपिक में से। अब कुछ सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है, डिस्क्रिप्टिव टाइप क्वेश्चंस है, वो यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए, आपको अगर इसके आंसर चाहिए तो यहाँ पे नोट्स का लिंक मैंने ऑलरेडी दे दिया है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसमें ये पूरा वेबसाइट का जो मेरा पेज है, पोस्ट है, वो मैंने लिंक किया हुआ है। तो आप वहां पे जाएंगे तो आपको ये सारी चीजें मिल जाएगी। तो आंसर के लिए आप इस लिंक को प्रीफर करिए, इस लिंक पे आपको ये सारा ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप, उसका लिंक आपको मेरी वेबसाइट के फुटर में मिलेगा, वहां जाइए आप और वहां से आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे मैं ऐसी चीजें शेयर करने वाला हूं। और कुछ कुछ मैं शुरू कर दिया है, तो आने वाले समय में आपको सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएगी। ये देखिए, यहाँ पे ये मेरा होम पेज है। किसी भी पेज के फुटर में आपको ये सारे ग्रुप मिलेंगे। तो आप पर्टिकुलर किसी भी ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो आप ज्वाइन हो सकते हैं। आपको यहाँ पे ये पीडीएफ वगैरह मैं अवेलेबल करा दूंगा। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है व्हाट इज रिपोर्ट। तो आप रिपोर्ट के बारे में क्या लिख सकते हैं? तो अपनी भाषा में रिपोर्ट को आप समझाइए कि रिपोर्ट क्या होता है, बट वो रेलिवेंट होना चाहिए। तो व्हाट इज रिपोर्ट, हम क्या कहेंगे रिपोर्ट को? Report is just output of users work. ये भी आप लिख सकते हैं, इसमें गलत कुछ नहीं है। और ये भी लिख सकते हैं a report is a object of database that allows to take the data from table, views, queries in a printed form. तो ये भी इसका आंसर सही रहेगा, तो आप कोई भी लिख सकते हैं। What is report wizard? तो ये report wizard सिंपल है। A report wizard is used to create a report using wizard and a wizard is a step by step process of performing the task. तो ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं। How do you create a report in report wizard और write steps to report, steps to a report using report wizard. Okay, steps to create a report, यहाँ पे क्रिएट वर्ड मिसिंग है। Step to create a report using report wizard, तो यहाँ पे आपको उसके स्टेप्स लिख देना है। तो स्टेप सिंपल है, सबसे पहला आपको आएगा कि स्टार्ट आप करेंगे जैसे, तो वहां पे जो आएगा वो लिखेंगे आप। फील्ड सिलेक्ट करना है सेकंड स्टेप में। तो ऐसे जो भी स्टेप्स है आपको इस लिंक में यहाँ पे पूरा एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, तो वहां पे जा करके आप देख लीजिए। ताकि मैंने ऑलरेडी पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर दिया है क्या क्या स्टेप्स है, वहां पर भी जाके आप देख सकते हैं। Question 4, how to create a report from a query. Query में से कैसे क्रिएट करेंगे, तो ये सिर्फ एक ही स्टेप में चेंज आएगा। जहां पे आप टेबल सिलेक्ट करते हैं उसके जगह हम क्या ले लेंगे, जो सेव्ड क्वेरी है उसे ले लेंगे और उससे रिपोर्ट क्रिएट करेंगे। तो वो स्टेप्स यहाँ पे आपको लिखना है। Question 5, what are the main features of a report. Report के फीचर्स क्या है वो भी यहाँ पे लिंक पे मैंने ऑलरेडी आंसर दे दिया है, आप जाइए उस लिंक पे आपको आंसर मिल जाएगा। और पिछले वीडियो में भी मैंने एक्सप्लेन किया था कि मेन फीचर्स क्या है। एक तो समरी दिखाता है आपको, अगर कोई समरी चाहिए तो आप समरी देख सकते हैं। इनवॉइस जैसा कोई आउटपुट आपको जनरेट करना है तो कर सकते हैं। तो ऐसे कुछ फीचर्स है रिपोर्ट के, तो वो आपको वहां पे मिल जाएंगे। What is the difference between a static report and dynamic report. Static report और डायनेमिक रिपोर्ट में क्या डिफरेंस रहेगा, तो स्टैटिक रिपोर्ट अगर आप बनाते हैं तो वहाँ पे क्या होगा कि जो डेटा है वो एक ऑब्जेक्ट से जो हम लेकर के आते हैं तो वो डेटा वहाँ पे फिक्स रहता है। डायनेमिक रिपोर्ट में आप कुछ चेंज करना चाहे तो कर सकते हैं, तो वो ये इसका मेजर डिफरेंस है। बट वैसे अगर आप आउटपुट देखेंगे तो आपको आउटपुट में सिमिलर चीज़ें ही मिलेगी, आपको उतना ज़्यादा वेरिएशन मिलेगा नहीं। बट जब कुछ कमांड हम यूज़ करेंगे उसके बाद उसका जो डिफरेंस है वो ध्यान में आता है। हालांकि ये चीज़ इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट यहाँ स्टेप में थी तो मैंने क्वेश्चन निकाल करके यहाँ दिया है। Question seven, how to save your report in oo base. तो रिपोर्ट सेव करने के लिए क्या करना है, जब आपका फाइनल स्टेप आता है क्रिएट रिपोर्ट, उसमें जा करके जहाँ पे टाइटल होता है रिपोर्ट का वो टाइटल दे दीजिए और फिनिश कर लीजिए, ऑटोमेटिकली ये सेव हो जाएगा। Question eight, which types of layout you prefer to choose for your reports, give reasons for any four report layout. तो आपको रिपोर्ट के लेआउट चेक करने हैं, उसमें से आपको कौन से चार रिपोर्ट लेआउट है जो सबसे ज़्यादा अच्छे लगते हैं या तो आप यूज़ करना चाहेंगे आप अगर रिपोर्ट बना रहे हैं तो उसके बारे में यहाँ पे आपको लिखना है। तो कोई भी चार रिपोर्ट का लेआउट सिलेक्ट करिए, जैसे आउटलाइन होता है, हेडर फुटर वाला होता है, उसके बाद अगर आप देखें तो डेटा सेंटर में आए उसमें कुछ इमेज आए, मैप वाला आता है, तो ऐसा कोई भी आप सिलेक्ट करिए लेआउट और उसके बारे में लिख दीजिए कि उस पर्टिकुलर रिपोर्ट में क्या क्या चीज़ें आती हैं, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो वो आप स्टेप बाय स्टेप परफॉर्म करिए, उसमें ये जो रिपोर्ट वाला स्टेप आता है वहाँ पे सारे रिपोर्ट क्लिक करके प्रीव्यू देख लीजिए, उसके बाद ही इसका आंसर लिख पाएंगे। और उसके बाद ही इसका आंसर लिखिए तो आपको भी समझ में आएगा कि क्या क्या लेआउट आप यूज कर सकते हैं। तो ये था QnA for creating report using wizard. तो आपकी अगर कोई क्वेरी है, कोई डाउट है और इस वीडियो के बारे में आप कुछ कहना चाहते हैं तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। अगर कोई डाउट या क्वेरी होगा तो मैं आपको रिप्लाई करके उसका सॉल्यूशन वहीं प्रोवाइड कर दूंगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और हमारे Facebook पेज पे आप लाइक कर सकते हैं Facebook पेज को, और उसमें हम जो भी ब्लॉग पे नया अपडेट डालते हैं वो तुरंत वहाँ पे शेयर हो जाता है। तो आप Facebook पेज भी लाइक कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं। तो सभी जगह हमारा एक ही आईडी है और ये आईडी tutorialAICSIP के नाम से है, तो आप फॉलो कर सकते हैं। और आपके भी अब अगर कोई क्वेश्चन है, आपकी कोई रिक्वायरमेंट है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उसको भी प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे, या तो अपनी वीडियो में या तो अपने ब्लॉग में उसको कहीं ना कहीं इंटीग्रेट करके आपको इसका सॉल्यूशन दे देंगे। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग, कीप लर्निंग।